Modern Baba को subscribe करें और बेल आइकन दबाएं ज्ञानवर्धक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
एक बहुत ही डरा देने वाले वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूँ। ये डर किसी अनजानी चीज़ों का डर नहीं है, ये एकदम एक्चुअल डर है जो आप लोग को डरा देगी। आपने हाल ही में देखा होगा कि Chennai में ग्राउंड वाटर ख़त्म हो गया था। वहाँ पर पानी के लिए अफरा तफरी और मारामारी मच गई थी। वहाँ पर ट्रेनों से पानी का सप्लाई हो रहा था। अगला शहर जहाँ पर पानी ख़त्म होने वाला है वह है Bangalore. Niti Aayog के एक रिपोर्ट के अनुसार पूरे देश के 21 शहरों में अगले ही साल 2020 में ही ग्राउंड वाटर ख़त्म हो जाएगा। एक शहर में Chennai में पानी ख़त्म हो रहा है तो वहाँ पर दूसरे शहरों से पानी का सप्लाई हो जा रहा है, लेकिन 21 शहरों में जब पानी का सप्लाई ख़त्म हो जाएगा तब कैसे सप्लाई होगा पानी का? ये देखते ही देखते ये समस्या आपके शहर में भी आ पहुँचेगी। पूरे भारत की 125 करोड़ की जनसंख्या है, उसमें से 60 करोड़ लोग पानी की समस्या से जूझते हैं किसी भी प्रकार से, या तो इन्फेक्टेड पानी से या तो फिर वहाँ पर पानी की कमी होती है। पूरे भारत में 2 लाख लोग पानी की वजह से मारे जाते हैं। हाल ही में एक 60 साल के बुजुर्ग व्यक्ति Chennai में पानी को टैंकर से लेते हुए लड़ाई में मारे गए। एक बहुत बड़े दूरदर्शी महान व्यक्ति ने कहा है कि अगला वर्ल्ड वॉर, मतलब तीसरा वर्ल्ड वॉर, पानी के लिए होगा। क्या आप उस दिन के लिए जीना चाहते हैं? अगर नहीं तो आप इस वीडियो को अंत तक के देखिए। मैं आप लोगों को गारंटी देता हूं कि इस वीडियो के अंत तक के आप लोगों के चेहरों पे एक मुस्कान होगी और आप खुश होकर ये वीडियो देखेंगे। नमस्कार दोस्तों, Modern Baba के एक बिल्कुल नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। यह एपिसोड हिम फिल्म्स के प्रोडक्शन के सपोर्ट से बनाया जा रहा है। रैली फॉर रिवर्स एक मूवमेंट चला था 2017 में, जो कि Sadhguru जग्गी वासुदेव ने लीड किया था, Isha Foundation के लीड में चला था। यह मूवमेंट आज तक का दुनिया का सबसे बड़ा एनवायरमेंटल मूवमेंट रहा है, जिसमें 16.2 करोड़ लोगों ने मिस कॉल देके इस मूवमेंट को सपोर्ट किया। कि आप लोग सोच रहे होंगे कि मिस कॉल का क्या हुआ, क्योंकि उस समय बहुत ज़्यादा चला था कि आप मिस कॉल दीजिए अगर आप नदियों को बचाना चाहते हैं, मिस कॉल दीजिए अगर आप नदियों को बचाना चाहते हैं। उस मिस कॉल के चलते ही हमने एक rally for river draft policy बनाया। उस rally for river draft policy को बनाने के लिए बहुत सारे साइंटिस्ट और डिप्लोमेट्स इन्वॉल्व थे। उस ड्राफ्ट पॉलिसी को Sadhguru ने हमारे प्रधानमंत्री को सौंपा। आपको ये बताते हुए खुशी हो रही है कि वो अब मात्र एक rally for river draft policy नहीं है, वो नेशनल रिवर पॉलिसी बन चुका है।
सेंट्रल गवर्नमेंट ने सारे स्टेट्स को रिकमेंड कर दिया है कि आप इस पॉलिसी को लीजिए और अपने अपने स्टेट में जो भी नदियां हैं वहाँ पर इस पॉलिसी को अप्लाई करके अपने नदियों के जल स्तर को बढ़ाइए। अब उस पॉलिसी के तहत क्या था, प्लान सिंपल था कि अगर आप लोगों को नदियों के जल स्तर को बढ़ाना है, क्योंकि नदियों के जल स्तर से ही ग्राउंड वाटर का लेवल बढ़ सकता है, अगर आपको नदियों के जल स्तर को बढ़ाना है तो नदी के एक एक किलोमीटर अगल बगल आप लोगों को पेड़ लगाने होंगे। और पेड़ लगाने के लिए डिटेल्ड प्लानिंग थी कि कौन से पेड़ लगा सकते हैं, कैसे लगा सकते हैं, अगर किसी किसानों के पेड़ हैं तो कैसे कर सकते हैं, अगर गवर्नमेंट लैंड है तो क्या कर सकते हैं। लेकिन कोई भी स्टेट उसको फॉलो नहीं कर पा रहा है। 6 स्टेट ने रैली फॉर रिवर्स के समय MOU भी साइन किया था जो इसको फॉलो करने वाले थे, लेकिन उसमें से एकमात्र महाराष्ट्र ही है जहाँ पर ये फॉलो हो रहा है, जहाँ पर उन्होंने ये ज़मीनी स्तर पे काम चालू कर दिया है। जी हाँ, वघारी नदी के आसपास ये काम चालू हो चुका है। रैली फॉर रिवर के जो वॉलंटियर हैं, जो कि बहुत यंग वॉलंटियर हैं, कोई 18, 19, 20 साल के जिन या 21, 22 साल के, जो कि बहुत ही यंग और एंथुसियास्टिक वॉलंटियर्स हैं, वो अपनी भविष्य की चिंता किए बिना अपना जीवन उस नदी को बचाने के लिए लगा चुके हैं। अब हाल ही में जो अगला एक्शन प्लान है वो है कावेरी नदी।
यह समस्या सिर्फ पानी की कमी की नहीं है, और भी बहुत सारी समस्याएं हैं। आप देखते होंगे कि जब बारिश होता है, अभी तो बारिश का मौसम है, आप में से बहुत सारे लोगों को यह लग रहा होगा कि बारिश तो है, बाढ़ आ रहा है, पानी की कमी कहाँ है। लेकिन ये जो बाढ़ आता है ये सिर्फ जब 3-4 महीने जब बारिश होती है उस समय बाढ़ आता है और पानी चला जाता है, और ये पानी जब चला जाता है उसके बाद फिर हमारे पास पानी नहीं बचता। अगर हम इस पानी को बचाना चाहते हैं तो हम लोगों को पेड़ लगाने ही होंगे, क्योंकि जब बारिश का पानी आता है तो पूरे पेड़ उसको पानी को थाम के रखते हैं और धीरे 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 वो उसको नदी में छोड़ते जाते हैं। इस कारण साल भर नदियाँ बहती हैं। अगर हम लोगों को बाढ़ नहीं चाहिए, हम लोगों को साल भर पानी चाहिए, तो हम लोगों को पेड़ लगाना बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ इस बाढ़ के साथ सिर्फ पानी और जान माल की हानि बस नहीं होती, हम लोगों को जो टॉप सॉइल है, जो अर्थ का टॉप लेयर है जहाँ पर हम फसल को उगाते हैं, वो भी इस बाढ़ के साथ साल दर साल घटता जा रहा है। पूरे भारत में अगर 100% ज़मीन है तो उसमें से 60% ज़मीन खतरे में है, जो जल्द ही बंजर हो जाएगी। 25% ज़मीन बंजर होने के कगार पे है और बाकी के बचे हुए ज़मीन और भी देखते ही देखते बंजर हो जाएंगे। मतलब भारत के आने वाले समय में हमारे पास जो सबसे बड़ी समस्या रहने वाली है वो है पानी और खाने की। आप इमेजिन कीजिए 125 करोड़ की आबादी जो हर साल बढ़ते जा रही है, उनके पास पर्याप्त खाना नहीं रहेगा और पर्याप्त पानी भी नहीं रहेगा। हम लोग तेल के लिए तो किसी पे निर्भर रह सकते हैं, किसी और रिसोर्सेज के लिए किसी पे निर्भर रह सकते हैं, लेकिन खाने और पानी के लिए अगर हम लोगों को किसी पे निर्भर रहना पड़े, बहुत ही भयभीत कर देने वाला समय होगा हमारे भारत के लिए, हमारे आने वाले भविष्य के लिए। इन सभी समस्या से निपटने के लिए हमारे पास उपाय हैं और वो है हम लोगों को नदी अभियान को, मतलब ये जो रैली फॉर रिवर की ड्राफ्ट पॉलिसी है उसको अप्लाई करना।
सबसे पहले हमने जो नदी अभी इसके लिए चुना है वो है कावेरी नदी।
Cauvery Calling एक मूवमेंट है जिसमें कावेरी नदी को रिवाइव करने का प्लान किया जा रहा है। कावेरी नदी जहां पर पिछले कुछ सालों में 87% ट्री कवर, मतलब वहां पर के आसपास के पेड़ जा चुके हैं, इस वजह से वहां पर का लगभग लगभग 50-60% पानी सूख चुका है। वहां के आसपास के जो किसान हैं, वहां पर करीब 55 से 60 लाख किसान हैं, उन लोगों की ज़िंदगी प्रभावित हो चुकी है। वहां पर के कई किसान सुसाइड भी कर लेते हैं कर्ज में आके। वो किसान जो साल में 3 फसल लेते थे वो अब एक फसल भी लेने के लिए तरस रहे हैं। तो ऐसे लोगों की ज़िंदगी को अगर हम बदलना चाहते हैं तो हम लोगों को कावेरी नदी को फिर से जीवित करना होगा। कावेरी नदी जिसने हज़ारों और लाखों साल से हमारी सेवा की है, हमको जीवन दिया है, हम निर्दयी होकर वहाँ पर जो डिफॉरेस्टेशन किए उसकी वजह से कावेरी नदी का ये हाल हो चुका है। अगर हमको उसको फिर से जीवित करना है तो उस कावेरी नदी के आजू बाजू उसके 1/3 हिस्से में हम लोगों को 242 करोड़ पेड़ लगाने होंगे। हर साल प्लांटेशन होता है, आपके आसपास भी प्लांटेशन होता है, लेकिन जब हर साल प्लांटेशन हो रहा है, इतने बड़े बड़े रूप में प्लांटेशन होता है, करोड़ों पेड़ लगाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड भी कायम किया जाता है, तो फिर उसका रिजल्ट क्यों नहीं आ रहा है? अगर आपको उसका प्रॉपर रिजल्ट चाहिए तो सही जगह पे प्लांटेशन होना चाहिए जो कि नदी के आजू बाजू है, और साथ ही साथ उस पेड़ को मेंटेनेंस भी होना चाहिए। तो इस पेड़ को लगाने का कॉस्ट जो है वो 50 रुपये होता है। मतलब अगर हम कावेरी नदी के आसपास हम और आप मिलकर भी पेड़ लगा सकते हैं। टोटल 50 रुपये एक सैपलिंग का कॉस्ट है, जिसमें एक सैपलिंग और उसके एक साल का मैन्योर का कॉस्ट, मतलब खाद का कॉस्ट भी जुड़ा हुआ है। उसमें से 42 रुपये हमको डोनेट करना होगा और 8 रुपये वो किसान डोनेट करेंगे जो उस कावेरी नदी के आजू बाजू रह रहे हैं। आपको जानकर खुशी होगी कि 50% से ज़्यादा किसान वहाँ पर पेड़ लगाने के लिए सहमत हो चुके हैं। मात्र 42 रुपये अगर हम लोग दे दिए तो बहुत बड़ी हेल्प हो जाएगा और हम इस मूवमेंट में एक सहयोग दे पाएंगे।
किसानों की ज़मीन में जो पेड़ लगेंगे वो यूं ही कोई सा भी पेड़ नहीं होगा, वो एग्रो फॉरेस्ट्री कहलाएगा। मतलब वहाँ पर एग्रीकल्चर होगा फॉरेस्ट के फॉर्म में, मतलब वहाँ पर पेड़ आधारित खेती होगी। अब पेड़ आधारित जब हम खेती करते हैं तो वहाँ पर 3 से 4 साल तक के तो कोई भी फसल नहीं मिलेगा, मतलब किसानों को 3-4 साल तक के बिना आय के रहना पड़ेगा। इसलिए वहाँ पर के सरकार को सब्सिडी के फॉर्म में सपोर्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको जानते हुए बहुत ज़्यादा खुशी होगी कि कर्नाटक और तमिलनाडु गवर्नमेंट ने अपना सपोर्ट दे दिया है, मतलब वो किसानों को सब्सिडी देंगे। अब वहाँ पर पेड़ लगाने के लिए 242 करोड़ अगर हम लोगों को पेड़ लगाने हैं तो आप जानते ही हैं कि कितना बड़ा रकम वहाँ पर ज़रूरत है, कितने बड़े सपोर्ट की और हम लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। इस मूवमेंट को सपोर्ट करने के लिए बहुत बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ शाहरुख खान, नवाजुद्दीन सिद्दीकी, कंगना रनौत, काजल अग्रवाल, तमन्ना भाटिया, विद्या बालन, जूही चावला, रवीना टंडन, ऐसे बहुत बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़, पॉलिटिशियंस और इवन इंटरनेशनल सेलिब्रिटीज़ भी इसका सपोर्ट कर रहे हैं।
आप और हम मिलकर भी सपोर्ट कर सकते हैं। अब आप यह सोचेंगे कि कावेरी नदी तो साउथ में है, उस नदी को रिवाइव करके क्या फ़ायदा, मैं तो नॉर्थ में रहता हूँ, मैं तो सेंट्रल इंडिया में रहता हूँ, मैं तो ईस्ट में रहता हूँ, मैं तो वेस्ट में रहता हूँ, लेकिन वो तो साउथ में है, मैं क्या करूँगा उस नदी को सपोर्ट करके। जैसे कि हमने आपको बताया कि नदी अभियान का पॉलिसी हर स्टेट के पास है, लेकिन कोई भी स्टेट इसको फॉलो नहीं कर पा रहे हैं। तो कावेरी नदी को अगर हम लोग रिवाइव कर दिए, कावेरी नदी को अगर हम और आप मिल कर के रिवाइव कर दिए, 242 करोड़ पेड़ लगाने में हमने मदद कर दिया, तो कोई भी स्टेट के लोग फिर चुप नहीं बैठेंगे। हर स्टेट के लोग, सरकार और वहाँ के लोग अपने अपने स्टेट में उसको फॉलो करना चालू कर देंगे। हम लोगों को कावेरी नदी को एक रोल मॉडल बनाने की ज़रूरत है, एक बेंचमार्क बनाने की ज़रूरत है। अगर हमने उसको सपोर्ट करके एक बेंचमार्क बना दिया तो बाकी सभी स्टेट्स उसको ज़रूर फॉलो करेंगे और उसको अपने स्टेट में भी अप्लाई करेंगे। तो कावेरी नदी को इस कारण रिवाइव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वो अगर ठीक हो गया तो पूरा देश का नदी की हालत ठीक हो जाएगी और आपके और हमारे शहर भी बहुत ज़्यादा सुरक्षित हो जाएंगे।
अब आपको थोड़ा सा फ़ायदे की बात भी बताते हैं। इसमें से 5 से 8 गुना किसानों की आय में तो इनकम में वृद्धि होगी ही, मतलब किसानों का जीवन स्तर भी बढ़ जाएगा। अब आपका क्या फ़ायदा है अगर आप 42 रुपये का एक पेड़ डोनेट कर देते हैं तो आपको ये जो रिसिप्ट मिलेगा ये 80G certified receipt है। मतलब अगर आप इनकम टैक्स रिटर्न्स फाइल करते हैं तो वहाँ पर आपको टैक्स बेनिफिट्स मिलेंगे, तो ये आपको एक बहुत बड़ा फ़ायदा होगा। अगर आप इस अभियान में शामिल होना चाहते हैं तो आप बहुत सारे तरीके से इस अभियान में शामिल हो सकते हैं। आप खुद डोनेट कर सकते हैं, अपने आसपास के लोगों को जागरूक कर सकते हैं, आप एक डिजिटल वॉलंटियर बन सकते हैं, आप डिजिटल स्वयंसेवक बन सकते हैं। इस अभियान के बारे में अपने व्हाट्सएप स्टेटस में आप इसके बारे में लगा सकते हैं। आप अपने आसपास के कॉर्पोरेट्स को रीच आउट कर सकते हैं, क्योंकि CSR के भी प्रावधान है। बहुत सारे कंपनियों को कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, वो उन लोगों को परफॉर्म करना होता है, उसके तहत भी वो इस फंड में अपना योगदान दे सकते हैं। आप खुद भी जाके स्वयंसेवक बन सकते हैं। इसके बारे में आपको अधिक जानकारी cauverycalling.org पे मिल जाएगी। तो ऐसे बहुत सारे तरीके से आप इस अभियान से जुड़ सकते हैं। आपको ऑनलाइन ही पेमेंट करना होगा, तो यहाँ पर कोई भी धांधली वाली कोई बात नहीं है। इस पूरे अभियान को मैनेज करने के लिए बहुत सारे बड़े बड़े डिप्लोमेट्स हैं, लाइक इसरो के वाइस चांसलर हैं, ex supreme court justice involve हैं, बहुत बड़े बड़े कंपनीज के MD और CEO हैं, बहुत बड़े बड़े लेवल के डिप्लोमेट्स इसको मैनेज कर रहे हैं। तो आप बिल्कुल इस बात के लिए श्योर रहिए कि आप जहां पर भी डोनेट कर रहे हैं वो एक बहुत ही सही जगह है और इस अभियान में हम सभी को बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। अगर आपको अपने आने वाली पीढ़ी के भविष्य की चिंता है तो आप इस अभियान में ज़रूर सपोर्ट करेंगे। इस Cauvery Calling के लिए अगर आप डोनेट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक इंक्लूड कर दिया है। आप उस लिंक पे क्लिक करके आप जितना भी पेड़ चाहें आप डोनेट कर सकते हैं। हम लोग जनरली मूवी देखने जाते हैं, मल्टीप्लेक्स में जाते हैं, 500-1000 रुपये तो यूं ही खर्च हो जाते हैं।
एक गरीब आदमी को भी जब इस अभियान के बारे में पता चला, गरीब आदमी जो भीख मांगते हैं वो भी 42 रुपये यूं ही दे देते हैं। जब एक गरीब व्यक्ति 42 रुपये देने को तैयार है, 42 रुपये एक पेड़ के लिए देने को तैयार है, तो आपको बस यह सोचना है कि आप कितना पेड़ दे सकते हैं। आपको अपने आने वाली भविष्य की चिंता करते हुए, अपने आने वाली पीढ़ी की चिंता करते हुए इस अभियान में ज़रूर हिस्सा लेना चाहिए। आपके और भी कोई सुझाव हैं तो आप इस वीडियो के कमेंट में हमको कमेंट करके ज़रूर बताएं। यह वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक के पहुंचाने के लिए इस वीडियो को शेयर भी करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं ताकि आपको लगातार इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलता रहे। आप हमको सोशल मीडिया लिंक्स पे भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पर आपको सोशल मीडिया के लिंक्स में मिल जाएंगे। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।